नमस्ते दोस्तों मैं शीतल सिंग और आपको बताने जा रही हूं सर्दी से छुटकारा पाने के लिए कुछ ऐसे आसन जो आपको सर्दी में थोड़ा सा आपको गरम रखने की कोशिश करें और इनसे आपको बहुत जादा सरीर में होने वाली बहुत सारी जो सर्दियों में हो लगती है लेजी पन स्टार्ट हो जाता है सर में थोड़ा भारी पन होने लगता है जुखाम की परेशानिया होने लगती है तो इन परेशानियों को दूर करने के लिए आसन योग में बहुत सारे ऐसे आसन हैं जिसको करने से हम अपनी बॉड़ी में गर्मी भी ला सकते हैं और बहुत सारी बीमारियों से शुटकार भी पा सकते हैं तो चलिए आएए हम करते हैं पहला एक ऐसा आसन जिसका नाम है सर्वांग्षम सर्वांग्षम किसी भी आसन पर या फिर किसी भी योगा बहुत तरह की मैट आती है आप चादर के उपर भी आराम से लेट कर सकते हैं इस आसन में सबसे पहले हम पीट केपल बिल्कु मर кош बहुत जाएंगे कि दोनों हाथों को बिल्कु मर अब बन जाएалась आप इस पोजिशिन महीं कम से कंदोकर नों रोख सकते हैं और इस पोजेशन में आप देखेंगे हार्ट की ब्लोकेस वगरा खोरने के लिए या फिर आपकी थायराइट की जो ग्लेंड्स होती है उनको एक्टिव करने के लिए यह आसन सबसे अच्छा आसन है यह आपकी आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए जिनके बाल जड़ते हैं बहुत ज्यादा प्रबलम होती है उनके लिए भी बहुत अच्छा आसन ही है दो से पांच मिनट तक आप इसको क्रिया को करिए जो लोग सीर सासन नहीं कर पाते हैं इस आसन को वो लोग ज़रूर करें क्योंकि यह आपको सीर सासन के जितने भी लाब होते हैं प्रबल उसी के बराबर आपको लाब बचाता है अब करते हुए दीरे दीरे सांस लेनी है आपको आप चाहे तो अपनी ब्रीधिंग काउंट भी कर सकते हैं कि मुझे 5 ब्रीधिं तक या 10 ब्रीधिं तक आपको इस पोजिशन में रूपना है यह आशन आपके पूरे पूरे बॉड़ी के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ा देता है जिससे आपको सर्दी में एक वामनेस भी मिलती है पुर दीरे दीरे अपनी पुराने पोजिशन में आ जाएंगे तो यह था सर्वांगसम, सर्वांगसम में आप देखेंगे कि आपकी बॉड़ी का ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर पूरी तरीके से बढ़ने लगता है इसमें Metabolism आपका बढ़ने लगता है और जो Blood Circulation की वजए से आपकी बोड़ी में Energy स्टार्ट होने लगती है तो आप इस आसन को कम से कम 2-5 मिट तक कीजिए और इसका आनन उठाईए धन्यवाद